हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको latest competitive exam oblique job update बताऊंगा, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। पसंद आने पर लाइक्स, नए लोग सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज मैं आपको BSSC CGL-3 और इंटर लेवल सेकेंड का भी अपडेट दूंगा और अन्य खबरें भी है, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो शुरू करते हैं। तो प्रदेश के अशासकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती शुरू करने के लिए एक सप्ताह में एजेंसी के चयन पर अंतिम मुहर लग जाएगी। एजेंसी का नाम फाइल होने के बाद भर्ती के लिए विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। हालांकि क्षैतिज आरक्षण को लेकर मामला भी सुलझा नहीं है। इस मसले मसले पर उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग U P H E S C को उच्च शिक्षा निदेशालय से स्थिति स्पष्ट होने का इंतजार है। एजेंसी चयन के लिए U P H E S C ने निविदा निकाली थी। सात जनवरी को टेंडर खुल गया। अब एजेंसियों का परीक्षण शुरू किया गया है। उच्च शिक्षा निदेशालय की ओर से अब तक असिस्टेंट प्रोफेसर के 2016 पदों का अधियाचन U P H E S C को भेजा जा चुका है। ये पद तकरीबन छियालीस विषयों के हैं। उच्च शिक्षा निदेशालय ने इन पदों पर भर्ती के लिए क्षैतिज आरक्षण निर्धारण नहीं किया है। निदेशालय ने जब U P H E S C को पदों का अधियाचन भेजा था तो साथ में क्षैतिज आरक्षण की जिम्मेवारी भी आयोग को सौंप दी थी, लेकिन नियमावली में आयोग को पदों का आरक्षण करने का अधिकार नहीं है। यह निदेशालय को तय करना कि कौन से कॉलेज कितने पद आरक्षित होने हैं। आयोग की सचिव वंदना त्रिपाठी कहना है कि उम्मीद है कि निदेशालय इसी माह क्षैतिज आरक्षण पर स्थिति स्पष्ट कर देगी। इसी के साथ भर्ती विज्ञापन जारी का मतलब विज्ञापन जो है 2016 पदों का इसी माह होने की उम्मीद है, जारी होने की उम्मीद है। तो अच्छी खबर है, उम्मीद है और जो लोग इसके योग्य हैं वो ज़रूर भरे। उसके बाद रिक्त पद भरे तो बावन हज़ार युवाओं को मिलेगी नौकरियां। तो अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यूपीपीएससी ने रिक्त पदों को भरने के लिए तेज़ी से कार्रवाई शुरू कर दी है और बावन हज़ार से अधिक युवाओं को नौकरी मिल सकती है। यूपीएसएससी के पास पैंतीस हज़ार रिक्त पदों पर भर्ती के प्रस्ताव पहले से लंबित है। आयोग ने पिछले दिनों विभाग को ये प्रस्ताव वापस कर आरक्षण का नियमानुसार है जो कि निर्धारण कर नए सिरे से उपलब्ध कराने के लिए भेजा था। विभाग चयन वर्ष 2020-21 तक की रिक्तियों की गणना कर नए प्रस्ताव भेज रहा है। इसमें 10 से 15 प्रतिशत पद बढ़ने की संभावना है। इससे रिक्तियों की संख्या बयालीस हज़ार पार कर सकती है। करीब चालीस हज़ार रिक्त पदों पर प्रस्ताव पहुंच गया है और पचपन हज़ार रिक्त पदों पर भर्ती की कार्रवाई विभिन्न स्तर पर लंबित है। तो मतलब है कि आपको बावन हज़ार पदों का है जो कि हो रहा है। और बाल एवं विकास एवं पुष्टाहार विभाग में उनतीस सौ इक्यासी पद है और बारह हज़ार पदों का है जो कि मुख्य सेविका पद महिला अभ्यर्थियों के लिए है, स्वास्थ्य कार्यकर्ता और मुख्य सेविका के लिए है। आयोग में चयन कार्रवाई आगे बढ़ाने को लेकर कई तरह की चुनौतियां, तमाम पुरानी भर्तियां अटकी रही और एक भी नए पद पर भर्ती का विज्ञापन नहीं निकाला जा सका। ऐसे में यदि आयोग ने नए साल में रिक्त पदों को भरने की कार्रवाई को प्राथमिकता में शामिल तो युवाओं के लिए बड़ा अवसर मिल सकता है। तो मतलब ये अच्छी खबर है।
जेपीएससी सिविल सेवा परीक्षा पैटर्न बदला। तो लोक सेवा आयोग ने सिविल सेवा परीक्षा पैटर्न में बदलाव किया है। सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा अब दोनों पत्रों को मिलाकर कुल कोटिवार पास मार्क की गणना होगी, यानी अनारक्षित कोटे के अभ्यर्थियों का पीटी के दो पेपर की कुल चालीस प्रतिशत क्वालिफाइंग मार्क्स लाने हुए। प्रत्येक पहले प्रत्येक प्रश्न में चालीस प्रतिशत क्वालिफाइंग मार्क्स लाना अनिवार्य था। इसी तरह मुख्य परीक्षा में जो कि प्रश्न पर तीन, चार, पाँच और छः मिलाकर आठ सौ अंक के होंगे। तो और क्या क्या है, मुख्य परीक्षा में भी पाँच पेपर के कुल योग पर की जाएगी कोटिवार पास मार्क्स की गणना। मुख्य परीक्षा में दस सौ पचास अंकों पर होगी। प्रथम पद के हिंदी और अंग्रेजी के सौ अंक है जो कि अब नहीं जुड़ेंगे। एस सी एस टी महिला के लिए क्वालिफाइंग मार्क्स कितना होगा, बत्तीस प्रतिशत, जनरल के चालीस, बी सी वन के चौंतीस, बी सी टू के छत्तीस दशमलव पाँच, आदिम जनजाति के लिए तीस प्रतिशत और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए चालीस प्रतिशत अंक है जो कि निर्धारित है। इस बार की व्यवस्था में क्वालिफाइंग पेपर है जो कि मार्क्स लाना अनिवार्य नहीं होगा। किसी भी अभ्यर्थी किसी पेपर न्यूनतम अर्हतांक अंक, लेकिन दोनों पत्रों को मिलाकर अगर वे न्यूनतम अर्हतांक अंक ले तो अभ्यर्थी को क्वालिफाइंग माना जाएगा। अभ्यर्थी मेरिट लिस्ट से हटा तो रिजर्व कैटेगरी का नहीं रहेगा पद। तो नियमानुसार अब किसी रिजर्व कैटेगरी के अभ्यर्थी का चयन प्राप्तांक के आधार पर अनारक्षित मेरिट लिस्ट में होता है तो वह अभ्यर्थी वापस रिजर्व कैटेगरी चुने गए मनपसंद पद पाने का हकदार होंगे। इसके लिए वह अनारक्षित मेरिट से हट जाएँगे। नियमानुसार अभ्यर्थी के अनारक्षित मेरिट लिस्ट से हटने के बाद उक्त रिजर्व कैटेगरी नहीं रहेगा, बल्कि मेरिट लिस्ट को संशोधित कर उनमें अन्य योग्य अभ्यर्थियों को शामिल किया जा सकेगा। तो ये सब है जो कि संशोधन हुआ है। पीटी में इसमें मेन क्या क्या हो गया, तो पीटी में आपको दोनों मिलाकर है जो कि चालीस प्रतिशत लाना है, क्वालिफाइंग मार्क्स है, ऐसा नहीं कि दोनों को अलग अलग क्वालिफाई करना है। उसके बाद आते हैं राज्य में चौरानवे हज़ार चयनित शिक्षकों की जल्द पूरी होगी नियुक्ति प्रक्रिया। तो प्रदेश के प्रारंभिक विद्यालयों में चौरानवे हज़ार शिक्षकों की नियुक्ति इसी माह होगी। इसके लिए शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव संजय कुमार ने सभी नियोजन इकाइयों में मेधा सूची पर आपत्तियों का निराकरण एवं अंतिम सूची का प्रकाशन 10 जनवरी तक सुनिश्चित करने का आदेश सभी जिलों को दिया है। इससे पहले प्रधान सचिव ने शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया को अंतिम रूप देने की तैयारियों की समीक्षा की। प्रधान सचिव संजय कुमार से उनके कार्यालय कक्ष में विभिन्न जिलों के दर्जन से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने मुलाकात की और नियुक्ति पत्र वितरण सुनिश्चित कराने की मांग की। प्रधान सचिव ने जल्द नियुक्ति का भरोसा दिया है। क्लैट की तिथि बदली, अब तेरह जून को परीक्षा। तो consortium of national law university ने common law admission test CLAT की 2021 की तिथि बदल दी है। अब क्लैट है जो कि 2021 का आयोजन तेरह जून को दोपहर दो बजे से शाम चार बजे तक आयोजित किया जाएगा। पहले परीक्षा नौ मई से होने वाली थी। देश की बाईस नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी में एलएलबी व एलएलएम कोर्सेज में एडमिशन के लिए है जो कि परीक्षा फॉर्म भरने की प्रक्रिया जारी है। स्टूडेंट इकतीस मार्च तक है जो कि फॉर्म भर सकते हैं। सीबीएसई बोर्ड की परीक्षा भी के कारण क्लैट की तिथि बदलाव हुआ है।
I B P S S O का मुख्य परीक्षा का प्रवेश पत्र जारी। Institute of banking personnel selection I B P S ने स्पेशलिस्ट ऑफिसर प्रीलिम्स 2020 का रिजल्ट शुक्रवार को जारी कर दिया। रिजल्ट I B P S dot in पर जाकर देख सकते हैं। रिजल्ट वेबसाइट पर 12 जनवरी तक उपलब्ध रहेगा। प्रीलिम्स में सफल होने वाले स्टूडेंट 24 जनवरी को आयोजित होने वाली मुख्य परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। इसके लिए एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया गया है। परीक्षा ऑनलाइन होगी, इसमें साठ प्रश्न पूछे जाएंगे। तो अब आते हैं B S S C C G L three, क्योंकि अब बहुत सारे अफवाहों का दौर है जो कि जारी है और बहुत सारे जो कि फॉरवर्ड मैसेज हो रहे हैं कि B S S C C G L three मई में आएंगे, तो बिहार चौबीस सौ छियालीस दरोगा प्री कहा जा रहा है मेंस को, उसमें जो कि वो अठारह जनवरी को आएंगे या चौदह, और ई एस I pre है जो कि चौदह, तो ये सब संभावित है। इसमें बहुत ज़्यादा नई नया दरोगा की बहाली भी है जो कि आपको इक्कीस सौ आएगा। तो ये सब है जो कि शुरुआत में लिखा गया था कि सचिवालय का फरवरी में आएगा। तो जो Latest update है उसके अनुसार मैं बताता हूँ कि B S S C C G L three का वैकेंसी इस माह के अंत तक आ सकती है। अगर नहीं आई तो पंद्रह फरवरी तक है जो कि ये आ सकती है और अभी भी इसकी संभावना बनी हुई है। ऐसा नहीं है कि ये मई में आएगा या आएगा ही नहीं, ये है जो कि आपको आएगी और लगभग दो हज़ार से ढाई हज़ार के आसपास है जो कि सीटें कम से कम रहेगी। कम से कम तो तेरह आठ इक्कीस सौ तो ऐसे ही हो गया, तो लगभग ढाई हज़ार के आसपास है जो कि सीटें B S S C C G L three में आएगी। और इस माह तक की सीटों की अभी पूरी विवरणी नहीं आई है, तो हो सकता है डिले हो, पंद्रह फरवरी तक जाए, लेकिन आपकी संभावना अभी भी बनी हुई है। ऐसा नहीं है कि आपको मई में आएगी या इस साल नहीं आएगी। तो इन सब अफवाहों पर ध्यान ना दें। और आप लोग हैं जो कि जो लोग इंटरेस्टेड हैं, हालांकि काफ़ी इंतज़ार किए फिर भी कुछ अभी तक नहीं आई है, तो उम्मीद है कि। और जहाँ तक बात है B S S C inter level second की, तो इंटर लेवल सेकंड में है जो कि थोड़ी डिले हो सकती है, क्योंकि सीटों की विवरणी बहुत काफ़ी कम है और पाँच से छः हज़ार सीटें आनी है, तो इसमें हो सकता है आपको मार्च जाए या अप्रैल जाए, ये डिले हो सकती है, इसमें संभावना ज़्यादा है। लेकिन B S S C C G L three के बारे में जो अपडेट है वो आपको कि इस महीना के लास्ट तक आ सकती है, नहीं आई तो फरवरी पंद्रह तक है जो कि आ सकती है, तैयारी चल रही है उसकी। इंटर लेवल में डिले हो सकती है। और नई दरोगा की वैकेंसी और ऐसा कोई, और ना ही बिहार दरोगा प्री का कोई न्यू डेट का कोई क्लियरिफिकेशन है कि चौदह फरवरी को होगी या नहीं होगी। तो इन सब अफवाहों से बचकर रहे। जो Latest update है मैंने बताया। और B S S inter level जो चल रहा है मेंस के लिए, बहुत सारे लोग अभी परेशान हैं कि टाइपिंग की परीक्षा होगी नहीं होगी, दो हज़ार चार पाँच में नहीं हुई थी। फिर है कि आपको तकनीकी योग्यता और अनिवार्य योग्यता जो है शैक्षणिक अनिवार्य यो है जो कि इकतीस दस दो हज़ार चौदह के पहले होना चाहिए। तो क्या टाइपिंग का सर्टिफिकेट भी मांगेगा? तो नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि अगर जो डिप्लोमा का सर्टिफिकेट है जो स्पेशल पोस्ट के लिए वो है, सभी के लिए वो देना अनिवार्य नहीं था, क्योंकि देने का मतलब है कि इकतीस दस दो हज़ार चौदह के पूर्व होना चाहिए। और इंटर जो पास किए हैं इकतीस दस दो हज़ार चौदह के बाद, उनके लिए तो कोई उपाय नहीं, क्योंकि वो अवैध माना जाएगा। इसीलिए इकतीस दस दो हज़ार चौदह के पहले जो कि होना चाहिए, जो भी और भी अन्य सर्टिफिकेट है। तो उम्मीद है कि बहुत सारे कन्फ्यूज़न है जो कि दूर हुए होंगे और उम्मीद है कि इस साल है जो कि आपको B S S C C G L three, B S S C inter level में जो है सेकेंड और बिहार दरोगा की नई वैकेंसी भी है जो कि आपको मिले। तो इसी के साथ धन्यवाद।